जैमत अदी नमस्ते सनातन धर में पेर पोधों को देवी देवताओं के तरह ही पुझनिय माना गया है धार्मिक मन्यताओं के मताबिक माना जाता है कि कई पेरों पर देवी देवताओं का बास होता है जिसकी पूजा करने पर जातक के जीवन से जुड़े कई तरह के कश्ट दूर हो जाते हैं जबकि उनकी मन मुताविक मनोकामनाय पूरी हो जाती है मनियताओं के नुसार कई पेरों से जुड़े जड़ से लेकर पत्ती फल तक में साधक के सभी परिशानियों को परिशानिया दूर हो जाती है दरसल इन पौधों में खास बात है कि इसमें कई तरह के पौधों का ना सिर्फ धार में बलकी जोतिसी ये लाब भी बताया गया है तो आईए जानते हैं कि इन पेर पौधों की पूजा से बेक्ति की सभी मौनोकामनाय पूरी होती है उससे जुड़े पूजा के अचुक उपाय के बारे में बिस्तार से हम लोग इस वीडियो में जानेंगे तो चलिए अब इसके बारे में जानते हैं आउले की पेर की पूजा का उपाय सनातन धर में आउले के पेर को काफी पवित्र माना गया है चुकि इसकी उत्पत्ती मातालक्षमी के आंसुवों से मानी जाती है माना जाता है कि आमले के पेंड की पूजा करने वाले साधक पर इसवर का अशिरबाद बना रहता है जिससे ओपना खुसहाल जीवन जीता है तो अब चलिए जानते हैं केले के पेंड की पूजा से परिवार में आएगी खुसिया तो इसके बारे में जानते हैं धार्मिक मन्यता के मुताविक केले के पेंड में भगवान विश्नु का वास होता है ऐसे में गुरुबार को सिरी हरी नरायन की पूजा के बाद केले के पे हो जाती है तो चलिए अब जानते हैं आम के पेंड की पूजा का क्या महत्व है माना जाता है कि आम के पेंड को सास्त्रों में काफी महत्व है क्योंकि इस पेंड की पतिया लकडिया फल सभी कुछ पूजा में काम आता है इसके साथ ही हिंदू मनियतवा के अनुसार हनुमान जी को आम काफी पसंद है इसकी पूजा करने से सारे दुख और परसानियां दूर हो जाती है तब जल ये जानते हैं तुलसी के पेंड की पूजा के महत्व के बारे में तुलसी के पूधे का धार्मिक महत्व बहुत जादा होता है भगवान की पूजा बिना तुलसी की दल के पूरी नहीं मानी जाती है चुकि तुलसी के पौधे में मालक्षमी का बास होता है ऐसे में जिन जगहों पर तुलसी के पेंड की पूजा होती है वहां हमेशा सुख और सम्रिधी बनी रहती है धार्मिक मन्यता के अनुसार तुलसी को बिश्नु प्रिया के नाम से भी जाना गया है जिसकी पूजा करने वाले जातक पर स्रीहरी का पूरा अस्रिवाद बना रहता है तो चलिए भी जानते हैं समी के पेंड के पूजा के महतु के बारे में सनातन धर्म में समी की पेड का धर्मिक यूं जो 30 की महतुक के बारे में बताया गया है ऐसा माना जाता है कि जिस घर में समी का पउधा होता है उस घर में सनी देउ तक कभी भी नुकसान नहीं पहुंचाते हैं इसके अलावा समी के जड़ को धार्ण करने पर साधक को सनी संबंधी दोस्ट से निजात मिलता है पीपल की पेंड की पूजा के महत्तु के बारे में अब हम लोग इस वीडियो में जानेंगे धार्ण मिक मन्यता है कि पीपल की जड़ और तनों में भगवान विश्णू और स सिव जी का बास होता है जहां पीपल के पेंड की पूजा करने से साधक के जीवन से जुड़े सारे दुख दूर हो जाते हैं यदि किसी भी आर्थिक परिशाने दूर नहीं हो रही है तो पीपल की पूजा करने से पैसों की किलत दूर होती है इसके साथ ही सुख सवभाग क भी प्राप्ती होती है तो ये जनकारी कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं और आपका इसे जुरा कोई सवाल हो तो कमेंट में जरूर पुछें जय मता दी